पतित पावनी माँ गंगा माँ की नगरी में सीतामऊ क्षेत्र के बिशनीया से चार किलोमीटर दूरी पर पौराणिक वैकुंठ धाम किशनगढ़ बालाजी मंदिर स्थित परिसर में आसपास के समस्त ग्रामवासियों द्वारा संगीतमय शिव पुराण कथा का आयोजन किया गया, जिसमें कथावाचक पंडित आचार्य ओम जी व्यास नागर पिपलिया वालों के मुखारबिंद से संगीतमय भगवान शिव की एक से एक कथा के भजनों के माध्यम से वर्णन सुनाए। पांडाल में बैठे श्रद्धालु भजनों पर झूमते नजर आए। कथा में दिनों दिन दूर दराज से श्रद्धालु कथा श्रवण करने के लिए कथा पांडाल पहुंचे। कथा का समय दोपहर 12 से 4 था। वही कथा पश्चात रात्रि को पंडाल में भजन मंडलियों के द्वारा भजन भी एक से एक हुए। कथा 10 जनवरी 2023 को कलश यात्रा के साथ प्रारंभ हुई और 16 जनवरी 2023 को संगीतमय महापुराण का समापन के पूर्व श्री ओम जी व्यास जी ने बताया कि आज कथा का पूर्ण आहुति दिवस था और आज के दिन भगवान शिव के पंचाक्षर मंत्रों का और भगवान शिव ने जो देह के बारे में जानकारी दी है वे सब जानकारी कथा के माध्यम से सुनाई गई है। वहीं उन्होंने कहा कि आत्मा का कल्याण ही शरीर के माध्यम से हो सकता है। अगर इस शरीर को शुद्ध करें तो आत्मा का कल्याण हो सकता है और आत्मा परमात्मा में विलीन हो सकती है। ऐसे एक से एक वर्णनों से पांडाल में बैठे श्रद्धालुओं की आंखें भर आई थी। साथ ही साथ कथा के महाआरती कर भगवान शिव को महाभोग लगाया गया। वहीं पांडाल में बैठे सैकड़ों श्रद्धालु भक्तों को आयोजनकर्ताओं ने महाप्रसादी वितरित की।